नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज की वीडियो में हम टाटा स्काई बिंज पलस बोक्स की अन्बोक्सिंग करेंगे और इसके बारे में जानेंगे तो चलिए इसके साथ अब आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं तो यह टाटा स्काई का बोक्स है जो एंड्रोइड बोक्स नया आया यह है मेरे पास तो मैं इसकी अन्बोक्सिंग काफी लेट कर रहा हूं क्योंकि मुझे अभी मिला है तो चलिए अब इस बोक्स को हम ओपन करते हैं पहले मैंने यह खोल रखा इसका सैटम मैंने देख रखा अच्छी तरह ऐसे इसको मैंने ट्राई भी किया है तो जो इसमें स्टार्टिंग में बोक्स में निकलता है वो मैं बता देता हूं आपको इसमें यह सबसे उपर एक गत्य का टुकडा रखा हुआ इसकी सेप्टी के लिए बारा वोल्ट दो अमपेर का एक अडप्टर है इसमें अडप्टर अच्छी क्वाल्टी का है आउटपुट बारा वोल्ट दो अमपेर है इस अडप्टर की चलिए अडप्टर को एक साइड रख देते हैं उसके बाद इसका रिमोट है रिमोट को अभी साइड में रखता हूं उसके बाद यह टाटा स्काई का बोक्स निकलता है इसमें से जो की एंड्रोइड बोक्स है इसके नीचे आपको एक HDMI केबल मिल जाएगी है चलिए HDMI केबल को मैं यहाँ पर रख देता हूं तो अब पहले हम इसके रिमोट के बारे में बात करेंगे तो रिमोट इसका ब्यूटूथ इनेबल है तो इसमें नुमेरिक की बैक बटन यह इसका सैटिंग्स वाला है गोगल असिस्टेंस का है य और यह की TV के लिए और यह स्टेंड वाइ के लिए। तो यहाँ पर मैंने इसमें सैल डाल रखें तो कोई भी की प्रेस करने पर यहां से यह बलिंक करता है और यहां ही से यह माइक जब हम गोगल असिस्टेंस यूज करते हैं तो यह माइक की जो आवाज है वो भी यही से जाती है इसमें तो दोस्तों इसका रिमोट भी काफी अच्छी क्वाल्टी है ब्लियूटूथ इनेबल है और यह नॉर्मल मोड में भी टाटा स्काई बोक्स के साथ काम करता है यूनिवर्सल रिमोट है इसको हम LED TV के साथ भी ऑपरेट कर सकते हैं LED TV के साथ पेरिंग कैसे करन होगा तो चलिए यह तो हो गया रिमोट का वोइस नेबल है गूगल असिस्टेंस से काम करेगा तो अब चलिए बोक्स के बारे में बात करते हैं बोक्स का डिजाइन काफी अच्छा है इसका यह उपर बिंज प्लस की ब्रांडिंग है यह टाटा सका ही जो लिखा हुआ है जब हम इसको उन करेंगे तो यह गलोब भी करेगा तो इसमें लाइट आती है उस टेम एंड्रोइड और 4K है 4K बोक्स है यह टाटा सका ही का इसमें तो बिल्कुल प्ले नहीं तो चलिए अब इसकी बैक साइड में आपको दिखा देता हूं बैक साइड डिशन टीना इन और उसके बाद यह ओडियो वीडियो इन का है उसके बाद है यह अप्टिकल वाला उसके बाद HDMI है HDMI आउटपुट दो USB पोर्ट है इसमें उसके बाद इथरनेट केबल के लिए और लास्ट में इसकी अडप्टर लगाने की जो पिन होती है अडप्टर जैक है इसमें तो चलिए दोस्तों अब इसका हम इंटरफेस देख लेते हैं यह कैसा है चलिए अब मैं इसको टीव पर लगा देता हूं इसकी होम की में जाने के बाद चलिए अब इसका बिंच प्लस बोक्स का इंटरफेस देख लेते हैं होम में हमारे ओन नाव है जो प्रोग्राम्स और उसमें रिक्मेंड़ेड एप्स शोकेस वगरा सब आएंगे तो रिक्मेंड़ेड एप्स में प्राइम वीडियो होट स्टार सननेस्ट इरोजनाव हंगामा प्ले यूट्यूब शेमरू तो इसमें नेट्फिक्स नहीं है इसमें अब गाइड में चलते हैं गाइड में हमको जैनरवाइज प्रोग्राम्स दिये गया है इसे हम प्रोग बेंज में जाने के बाद जो इसकी ओनलाइन मॉवीज प्रोगहरा है न्यूरियूरिज ओरिजनल्स यह सब दिया गया है यह सब ओनलाइन कउंटेंट है इसमें मूवीज, टीवी शोर्स, किड्स, रेजनल्स हैं, न्यूज्स हैं यह सब दिया गया है, उसके बाद चलते हैं एप्स पर एप्स में इसमें प्राइम वीडियो, डिजनी होट स्टार यह सब दिये गया है पर इसमें नेट्फिक्स नहीं है इसमें हम किसी नेक्स्ट वीडियो में नेट्फिक्स भी करके देखेंगे, होता है कि नीए, इसमें इंस्टोल चलिए अब फिर से बैक चलते हैं तो इसमें, इसमें मैं बता दूँ ये एंड्रोइड नाइन बोक्स है डिवाइस प्रेफरेंसिज में चलते हैं यहां में देखेंगे अबाउट अबाउट में इसका जो एंड्रोइड वर्जन है वो 9 है एंड्रोइड 9 5 है एंड्रोइड 9 है यह वैसे इसकी इंटर्नल मेमरी 8GB है पर यहां पे शो रही है 4.4GB और रैम इसका 2GB है तो गूगल कास्ट बाकी सबी इसमें है फोन का स्क्रीन कास्ट भी कर सकते हैं हम गूगल कास्ट भी कर सकते हैं इसमें गूगल कास्ट का ओप्शन भी है इसमें और गूगल असिस्टेंस असिस्टेंट भी है इसमें ब्ल्यूटूथ कनेक्टिविटी है इसकी रिमोट के साथ यहां पे एक सर्च का ओप्शन नोटिफिकेशन उसके बाद मैसेज आते हैं यहां पे उसके बाद यह सैटिंग्स का है सैटिंग्स में हमारी एंड्रोइड सैटिंग्स रहती हैं और उसके आगे जो है यह इसमें हमारी सैटिंग्स रहती है जैसे पैरिंटेल कंट्रोल यूजर सैटिंग्स इस्टलस में और मंघाएक अकाउंट तो दोस्तो आज यहाद जरू आज वीडियो में बस इतना यह था जो कि हमारी वीडियो तो में इसका फ्रस्ट करेंगे दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था, वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यावाद प्लेज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं.